बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। सुंदर साथ जी, आज हमारे बीच में गुणवंत कौर जी यानी रानी दीदी अपने हृदय के मीठे विचार, मीठी बत्तियां किस प्रकार सुंदर साथ जी Sikh पंथ से आए हुए सुंदर साथ किस प्रकार धनी जी ने उनको अपने चरणों में जोड़ा, कैसी कैसी उनकी यात्रा रही, आसान तो नहीं रही होगी। आइए उन्हीं के माध्यम से, उन्हीं के मुखार बिंद से सुनते हैं। अति प्यारी जी, अति प्यारी सखी, चलते हैं रानी दीदी के पास।
सो
प्रणाम जी गुणवंत कौर जी। सबसे पहले आपसे यही पूछना चाहूंगी दीदी कि किस प्रकार धनी जी के चरण आपको सुंदर साथ परिवार में आने का अवसर कैसे पिया जी ने आपको जोड़ा।
प्रणाम जी, प्रणाम जी,
प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। हमारे राजन स्वामी जी, सोनिया दीदी, मैं सभी सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रेम प्रणाम जी, प्रणाम जी। सबसे पहले तो दीदी मैं यही कहूंगी कि हमारे परिवार में यानी ससुराल में भी और मायके में कोई भी नहीं था, निजानंदी के बारे में कोई भी नहीं जानता है और आज भी नहीं जानते। दीदी आवाज आ रही है?
हाँ जी बिल्कुल, बहुत अच्छी आ रही।
हमारे परिवार में कोई भी नहीं जानता, ना ससुराल में ना मायके में, इस बारे में किसी को पता ही नहीं है। मैं एक बारी मायके गई, शादी के चार पांच साल के बाद मायके गई तो हमारे घर के सामने बिमलेश जी रहती हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने मुझे बुलाया अपने घर में, तो मैं उनके घर गई, उन्होंने मुझे Rajji के बारे में बताया। मैंने बहुत कोशिश की समझने की, मुझे दो दिन कुछ समझ नहीं आया। दो दिन मुझे घर पर आंटी बुलाने आ, आते रहे। तो मैंने मैंने अपनी मम्मी को कहा, मम्मी मुझे आंटी जो बताते हैं मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, मैं तो पता नहीं हम वाहिगुरु कहते हैं वो Rajji Rajji करते हैं, हमें कुछ समझ नहीं आती, वाहिगुरु कह लो Rajji कह लो एक ही बात है। तो मम्मी कहते हैं नहीं, तो कल से मेरे पास बैठना। मेरी मम्मी उनके घर जाया करते थे, उनके घर कीर्तन होता है हर वीरवार के वीरवार, तो मम्मी उनके घर जाते थे। तो मैं मुझे भी मम्मी ने अगले दिन बैठाया और कहने लगे तू मेरे से समझ। मैंने कहा आंटी कल आएंगे ना, आप कह देना बजाने को कुछ समझ नहीं आती, वो तो किसी के घर चली गई है। <laughs> मैंने बचने के लिए। तो मम्मी कहते ठीक है मैं तेरे को समझाऊंगी। तो मैं मम्मी ने मुझे बैठा लिया अपने पास। तो सबसे पहले मम्मी ने मेरे से क्वेश्चन किया, रानी देखो हम सभी गुरुद्वारे जाते रहे आज तक, लेकिन गुरुद्वारे में हमें ठीक है हम जाते रहे हैं, लेकिन हमें समझ कुछ नहीं आया आज तक भी। मैंने कहा क्यों मम्मी ऐसा क्यों? क्योंकि हमारी दादी जी, हमारे मम्मी पापा सब गुरुद्वारे में जाते थे शुरू से ही, सुबह चार तीन बजे उठना, चार बजे सभी ने गुरुद्वारे चले जाना।
तो मुझे गुरुद्वारे के बारे में ही सारा पता था। वहाँ भाई जी होते थे, वहाँ भाई जी हमें बताते थे कि जपजी साहब का पाठ जो बच्चे करके आएंगे, हम छोटे छोटे होते थे कुआरे, तो पाठ करके आओगे ना तुम्हारे महीने में अरदास होएगी, तो उसमें तुम्हारे नाम बोले जाएंगे, जितने पाठ तुम करोगे सब बच्चों को, तो हमारा नाम बोला जाता था उसमें। तो सबसे ज्यादा पाठ हम करते रहते थे, रात दिन पाठ करते थे, लेकिन समझ तो थी ही नहीं। तो भाई जी ने अरदास करके हमारे नाम लेने भी, इन्होंने इतने पाठ किए महीने में इतने पाठ किए, हम बहुत खुशी से घर आते थे, भाई हमारे नाम बोले हैं भाई जी ने अरदास में। तो उस टाइम तो इतनी समझ भी नहीं थी। तो मम्मी ने समझाया, सबसे पहले मम्मी ने क्वेश्चन किया, श्री गुरु ग्रंथ साहब किसको कहते हैं? मैंने कहा मम्मी श्री गुरु ग्रंथ साहब भी जिसमें साहिब की बाणी हो। कहते ठीक है, लेकिन साहिब की बाणी में हमें ठीक है, हमें पता है साहिब की, जिसमें साहिब की बाणी होती है। कहते हैं हाँ साहिब की बाणी है ना उसमें। मैंने कहा है। तो कहते हैं फिर उन्होंने मुझसे क्वेश्चन किया सबसे पहले कि नानक धन सुहागनी, नानक सुहागन का क्या चिन्ह है? उन्होंने कहा नानक सुहागन का क्या चिन्ह है? अंदर सच मुख उजला, अपने खसम आए समाए। तो मैंने कहा मम्मी भाई इसका मतलब यही होता है भी नानक धन सुहागनी का मतलब यही होता है भी जो सुहागनियां बन जाती हैं। कहते हैं क्या तुम सुहागन नार बनी हो? मैंने कहा वो कैसे? कहते हैं जब शादी होती है, हमारे में लिखा हुआ है भाई शादी होती है तो जो गुरु ग्रंथ साहब में फेरे होते हैं उसमें सारे पार ब्रह्म के साथ फेरे के बारे में बताया हुआ है। वो तो मैंने सुना हुआ था। मैंने कहा हाँ मम्मी फेरे श्री ग्रंथ साहब में होते हैं, लेकिन वो तो गुरुद्वारे में जो होते हैं फेरे वो सारी आत्मा के साथ फेरे बताए गए हैं। तो मैंने कहा मम्मी ये तो मुझे पता ही नहीं था आज तक। कहते हैं हाँ। अब फिर मम्मी ने मुझे सारा समझाया, लाल रंग तिसको लगा जिसके वडभागा, मैला कदे ना होवे ना लागे दागा। इसका क्या अर्थ होता है? मैंने कहा मम्मी लाल रंग जिसको लग जाता है, मजीठिया रंग होता है जिसको लग जाता है उसका कभी उतरता नहीं। कहते वही लाल रंग हमने लगाना है। मम्मी ने मुझे बहुत समझाया, मम्मी मेरी गुरु भी रही, मम्मी मुझे दो घंटे लेकर बैठे रहे और इतना समझाया श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से मुझे एक एक लाइन समझ आती रही। क्योंकि आंटी तो मुझे हिंदू मतलब भागवत में से समझाते थे, मुझे समझ नहीं आती थी। भागवत कभी आज तक पढ़ी नहीं थी, कभी मंदिर कभी आज तक गए नहीं थे गुरुद्वारे के सिवा, ना हमने कभी व्रत रखे, क्योंकि गुरुद्वारे में कहा हुआ है जब तब संयम पूजा व्रत करे मन मुख रोग ना जाई। तो हम कभी जब तब संयम कुछ भी नहीं करते थे हम। तो एक दिन मम्मी ने कहा, फिर मम्मी ने कहा भी देखो हमारे में व्रत भी मना कर रखे हैं, नारी छोड़े अन करे पखंड, ना हो सुहागन ना हो रंड। तो मैंने कहा हाँ ये भी लिखा हुआ है। कहते फिर तो फिर मम्मी ने बहुत कुछ समझाया, नानक धन सुहागणियां जिन्ना जिन्ना साहिब नाल प्यार, सबने सोहरे वंजना जिन मुकलावन हार। इसका मतलब क्या होता है? मैंने कहा मम्मी सबने सोहरे वंजना, सोहरा कौन सा होता है? तो मम्मी ने कहा सोहरा पेका ये होता है, सोहरा घर आगे होता है ससुराल में। जैसे लड़की मायके में कुंवारी होती है, आगे जा करके जब लड़की आगे जाती है तो ब्याह करके जाती है लड़की। मम्मी ने कहा हाँ, ब्याह करके आगे ससुराल में जाती है, जब तक अपने घर में कुंवारी है मायके में। मैंने कहा हाँ मम्मी कुंवारी होती है, जब शादी हो जाती है फिर वो सुहागन नार बन जाती है। तो मैंने कहा हाँ। मैंने कहा सबने सोहरे किसने जाना है? कहते हैं जिसका मुख, जिसका रिश्ता हो जाता है, जिसका उसके साथ संबंध होता है, उसका मुकलावा हो जाता है, वो ही सबने सोहरे सबने सोहरे जाना है, मैंने अपने ससुराल में जाना है। मैंने कहा ठीक है। अब मैंने कहा मम्मी आप मुझे पहचान कराओ। कहते देखो गुरबाणी कहती है खसम नु जानो, खसम पहचानो, खसम दियाओ और खसम बनाओ। बाद में आता है खसम बनाओ, पहले खसम नु पहचान, ये खसम कौन है? मेरे को समझ नहीं आती थी। मैंने कहा मम्मी हाँ वाकई आज तक हमने इतना टाइम गुरुद्वारे होते हो गया, हमने जाना नहीं खसम कौन है। फिर उन्होंने कहा खसम पहचानो, खसम नु जानो, खसम पहचानो। तो मैंने कहा हाँ अब तो खसम और सुहागन की बात समझ तो आ रही है। फिर कहते हैं खसम नु ध्याओ। मैंने कहा हाँ। फिर कहते हैं खसम बनाओ, इसमें गुरबाणी में लिखा हुआ है। अब मैंने कहा हाँ अब समझ आ गई कि खसम बनाओ किसको कहते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। मेरी तो आंखें खुली की खुली रह गई। मैंने कहा इतने पाठ करे हैं हमने, सिर्फ रट्टे लगाए हैं, रटफिकेशन की है, वाकई हमें नहीं पता था। फिर मम्मी ने मुझे सुहागन के बारे में, मायके के बारे में और ससुराल के बारे में बताया। प्राणी एको नाम त्याओ, अपने पत सेती घर जाओ, खाना पीना हंसना सोना विसर गया है मरना, खसम विसारे कुआरी थी नहीं, अपने खसम को विसार दिया तो कुआरी है, सारी उम्र तो कुआरी रह जाएगी अगर तूने अपने खसम को विसार दिया। मैंने कहा हाँ ये भी बात सही है। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। मैंने मैंने कहा मैं तो कल से, आज से ना मैं आंटी के घर जाती हूँ। आंटी को दिन दो दिन मैंने खराब कर दिया मुझे यहाँ ससुराल से। मेरे मायके नारनौल के हैं और मैं मेरी शादी यमुनानगर हुई है, तो मुझे पंद्रह दिन छुट्टियां मिलती थी जाने के लिए साल में एक बारी। तो मम्मी कहते अब तू जितना पा सकती है ना पा जा। मैंने कहा ठीक है। अब मैं अगले दिन आंटी के घर गई। मैंने कहा आंटी आपने मुझे समझाया, मुझे समझ कम आई थी, अब मुझे श्री ग्रंथ साहब से बहुत समझ आ रही। फिर मुझे आंटी ने श्री ग्रंथ साहब से और बात बताई, कहते बहुत कुछ लिखा हुआ है श्री ग्रंथ साहब में रानी, तू समझ।
उसमें तो सारी सच्चाई लिखी हुई है। मैंने कहा ठीक है। तो कहते हैं उन्होंने क्वेश्चन किया गुरु गोबिंद सिंह जी कौन है? मुझे, मैंने कहा गुरु गोबिंद सिंह जी गुरु जी हैं, पार ब्रह्म परमेश्वर हैं। कहते हैं नहीं, गुरु गोबिंद सिंह ने कहा है ना कि मैं हूँ परम पुरख का दासा, देखन आयो जगत तमाशा, जो हमको परमेश्वर उचरे नरक कुंड पर हरे, ना मैं उसका रंग पहचानो ना मैं उसका भेद जाने। तो तुम कैसे कहते हो तो कि गुरु गोबिंद सिंह जी पर ब्रह्म परमेश्वर? मैंने कहा हाँ, हम तो गलती करते हैं, हम गुरुओं को कह रहे हैं परमेश्वर, वो तो कह रहे हैं कि ना मैंने उसका रंग पहचाना ना मैं उसका भेद जाना, और हम उनको कहते हैं वो परमेश्वर है। नहीं, ये गलत बात है। कहते देखो वो खुद कहते हैं। मुझे बहुत ही हुआ, मैंने कहा हाँ आंटी ये तो बात समझ में आ गई कि हमें आज तक हमने कुछ पाया ही नहीं था। तो आंटी ने कहा खसम विसारे ते कम जात, हम दिन रात पाठ करते हैं रहरास साहब में, उसमें ये बात आती है खसम विसारे ते कम जात नानक नावे बात सुना। नानक हमें बताते हैं गुरु नानक देव जी कि तूने अपने खसम को विसार दिया, तू कमजात है। कमजात एक गाली होती है, तूने अपने खसम को विसार दिया, तू कमजात है। अब मैं समझ गई, मैंने कहा ये तो वाकई अब यहाँ से मुझे स्टार्टिंग हो गई समझने की कि आज तक मैंने पाठ करे, सब कुछ करे, हमने, हमने कुछ नहीं पाया। हम गुरुद्वारे इतना टाइम जाते रहे, गुरबाणी में से भी नहीं समझे, हमें कुछ समझ नहीं आती थी, बस रटा वेकेशन जरूर करते थे। अब मेरा आने का टाइम हो गया, यहाँ से मेरा तीन दिन रह गए, मैंने तीन दिन आंटी के घर बिताए। पहले मैं आंटी को कहती, कहती थी, आंटी मम्मी मुझे बुलाने आते थे घर से, कहते थे रानी तू अब मम्मी मुझे बुलाने, रानी, रानी तू यहीं बैठी रहेगी, अब तू जाती नहीं अपने घर, यहाँ पर आई है मेरे पास आई है कि आंटी के घर ही, अब तू सारा दिन यहीं रहती है, तू अपना खाने की चिंता करती है, तेरा तो तीन दिन रह गए, तू चली जाएगी, अब तू तो मेरे पास क्यों नहीं आती? मैंने कहा मम्मा नहीं, अब मैं जो कुछ पाना है ना, मैंने आंटी के घर से जो तीन दिन सारे रह गए मैं चली जाऊंगी, मैं जो कुछ पाना है मैं लेके जाऊंगी आंटी से। कहते अच्छा ठीक है, तुझे अब समझ आ रही है तो मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगी। मम्मी मेरे गुरु भी रहे हैं। एक दिन क्या हुआ, गुरुद्वारे में मेरी मम्मी आंटी के साथ जागने के लिए भी जाते थे, तो वहां सरदारनियों को पता लग गया, क्योंकि मम्मी को गुरबाणी में से काफी कुछ पता था, तो क्यों मम्मी गुरबाणी में से समझाते थे। उन्होंने किसी ने गुरुद्वारे में शिकायत लगा दी कि ये ना इसने धर्म चेंज कर लिया अपना। वहां गुरुपूरब था, पता नहीं गुरु नानक देव जी का था कि गुरु गोबिंद सिंह जी का गुरुपूरब था। खड़े होके वहां किसी ने कह, गुरुद्वारे में भाई जी ने कह दिया कि इनको गुरुद्वारे से निकाल दिया जाए।
तो मम्मी बड़े परेशान हो गए। पापा मेरे ये बात सुन के हैरान हो गए, क्यों निकाल दिया जाए कि इन्होंने धर्म चेंज कर लिया है, ये कोई निजानंदी धर्म अपना रहे हैं, इनको गुरुद्वारे से निकाल दिया जाए। मुझे तो इस बात का पता ही नहीं था, मैं तो आ चुकी थी। मम्मी ने बड़ा, मम्मी बहुत रोए, पापा स्टेज पर चढ़ के, पापा मेरे पापा हेडमास्टर थे स्कूल में, तो पापा स्टेज पर चढ़ के कहते हैं मेरी वाइफ ने क्या किया है? तो उन्होंने कहा कि आपकी वाइफ ने धर्म चेंज कर लिया, गुरुद्वारे को छोड़कर वो कोई और धर्म अपना रही हैं, हमें पता लगा है। तो कहते हैं मेरे पापा खड़े हो गए, कहते हैं क्या उसने गलत काम किया है? क्या गलत काम किया है आप बताओ? वो किसी के साथ किसी का खून किया है या किसी का भागी है या किसी के साथ गलत काम किया है? तो आप बताओ, मैं आप, मैं खुद निकाल दूंगा मेरी पत्नी को। तो उन्होंने कहा भी इन्होंने धर्म चेंज करने की वजह से हमें पता लगा था कि उन्होंने कोई और धर्म अपना लिया है, उनका गुरुद्वारे से रास्ता बंद कर दिया जाए गया है। कहते हैं नहीं, आप ऐसे नहीं निकाल सकते, अगर अकाल तख्त से वहां से जो, जो भी किसी को निकाला जाता है अमृतसर गुरुद्वारे से, वहां से बताया जाता है, फिर कुछ यहाँ से किया जाता है। तो कहते हैं ठीक है भाई, हमने तो कहा, मैं हमने सुना था कि आपकी पत्नी कहीं और जाने लग गई है। तो कहते हैं नहीं, आपने कह कैसे दिया? मेरे पापा बहुत बोले। तो उन्होंने माफिया मांगी, फिर कहते नहीं नहीं, हमें नहीं कहना चाहिए था, मुझे इस बात का पता नहीं था। मैं साल के बाद फिर गई अपने मायके, साल में एक बार जाती थी, तो मुझे आंटी ने बताया तेरी मम्मी के साथ ऐसे हुआ है और तेरी मम्मी ने ईमान छोड़ दिया, तेरी मम्मी अब आते तो हैं कीर्तन पर, पर बहुत काम हमारे घर आते हैं, क्योंकि उनको गुरुद्वारे में उन्होंने मना कर देने के बाद वो बहुत परेशान रहने लगे। मैंने कहा अच्छा, मुझे तो मम्मी ने बताया नहीं कभी रानी का दिल ना ढह जाए, भाई माँ रानी का भी ईमान से अब उतर ना जाए, वो बहुत मुश्किल से उसे पता लगा है। मैंने मम्मी से पूछा, मम्मी ने कहा हाँ मेरे साथ ऐसा हुआ है। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं तो वहां रहती हूँ, यहाँ तो आपके बारे में सबको पता लग गया, वहां किसी को पता तो चलेगा नहीं, कोई बात नहीं, पर मैं राज्य को नहीं छोड़ूंगी, अब जो मर्जी हो जाए। कहते हैं अच्छा तूने पक्का रहना है। एक बारी फिर मुझे सरकार श्री का सपना आया, सरकार श्री मेरे सपने में आए और मैं, मैं और मेरी मम्मी सरकार श्री को मिलने जा रहे हैं, ऐसे लगा मुझे जैसे हमारे शहर में आए हैं। तो मैं वहां पर स्टेज पर सरकार श्री बैठे हुए थे, सरकार श्री देखकर हंसे, मेरे सपने में आए और कह रहे हैं तुम्हारे साथ कौन आया है? मैंने कहा मेरे मम्मी आए हैं। कहते कहाँ है? मैंने पीछे देखा, मैंने कहा मम्मी तो है नहीं। कहते हैं उनका रास्ता यहीं तक था, वो तुम्हारा हाथ पकड़ा के चले गए हैं। मैंने कहा अच्छा। मुझे बहुत हैरानी हुई। मैंने कहा सरकार श्री ने मुझे पक्का कर दिया, अब तो मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी।
मैं पहली बार जब नारनौल से आई थी तो मैंने आके सरकार अपने सरदार जी को सारी बात बताई। कहते हैं हाँ ये बात तो सच्चाई है रानी, तू बता रही है ना, मैंने भी गुरबानी सुनी है, सब कुछ सुना है, ये तो सच्चाई है। मैंने कहा आप आश्रम में लेके चलोगे मुझे रतनपुरी? कहते हैं नहीं तू नहीं जाएगी, पहले मैं देख के आऊंगा आश्रम में क्या है, क्योंकि आश्रम में भाई कोई गलत काम तो नहीं होता, पहले मैं पता करके आऊंगा। सर ये सरदार जी हमारे अपने दोस्त को लेके अकेले वहां गए, वहां उनको सरकार श्री मिले, राजन स्वामी जी भी मिले, इनको बहुत अच्छा लगा उनकी बातें सुनकर। आकर मुझे कहते हैं तूने तो बहुत कम सुना है, बहुत अच्छी बातें बताते हैं, वहां तो राज्य की बातें, वहां तो हमारे खसम की बातें हैं। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा आपको अच्छा लगा? कहते हैं हाँ मैं तुझे लेके जाऊंगा। तब 1999 की बात है, सरकार श्री बहुत बीमार थे उस टाइम, मुझे लेकर गए और मुझे सरकार श्री से उन्होंने Tartam भी दिलाया। उस टाइम सरकार श्री इतने बीमार थे, आखिरी टाइम मुझे Tartam देकर गए सरकार श्री। बस उसके बाद सरकार श्री नहीं रहे, उनका तन छूट गया था। वो आखिरी टाइम मैं ही थी सरकार श्री जब मुझे Taartam देके गए। मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत खुशी हुई। अब मैं इधर अब ज्ञानपीठ में आने लगी। ज्ञानपीठ में इधर राजन स्वामी जी के पास जाते थे हम सभी, तो सभी क्या करते थे, पैरों को स्वामी जी के ना पैरों को छूते थे, वो छुआते नहीं है। मेरे साथ यहाँ से सुंदर साथ इकट्ठे जाते थे हम, नीलम दी, दीदी और भी सब जाते, चांद दीदी सभी जाते थे, वो पैर को छूते थे। मैं देखती रहती थी स्वामी, स्वामी जी को मैं दूर से प्रणाम करती थी, क्योंकि ग्रंथ साहब में लिखा हुआ है भाई ए, सिर्फ एक ग्रंथ साहब के आगे मत्था टेकना है और किसी के आगे नहीं। मैंने कहा ये सब ये मतलब स्वामी जी का माथा क्यों टेकते हैं? उस टाइम तो मुझे समझ में नहीं आती थी, पर मैं घर आके सोचती भी थी। मैं फिर जाती थी और मैं स्वामी जी को दूर से प्रणाम करती थी, वो मुझे ऐसे जरूर करते थे और वो मुझे देखकर बहुत खुश होते थे। सरदार जी भी गए थे उनके पास, वो देखकर हमेशा या, आज भी याद करते हैं सरदार। मैं जाती हूँ सरदार जी को पूछते हैं वो नहीं आए? <laughs> मैं कहती हूँ नहीं आएंगे वो भी। <laughs> कहते हैं अच्छा। तो स्वामी जी जब एक, एक समय की बात थी, मैं स्वामी जी के पास गई, मैंने कहा मैं भी देखती हूँ सभी हाथ लगाते हैं, मैं भी देखती हूँ स्वामी जी के पैरों में क्या है, चरणों में क्या है। मैंने भी चरण को छू लिए। बस आप दीदी मानोगे नहीं, मैंने उनको, उनके पैरों को छुआ, मैं मेरी तो आंखें खुली की खुली रह गई। मुझे इतना कुछ पता लगने लगा, इतना कुछ पता लगने लगा।
कि मैं ठीक है सरकार श्री के जाने के बाद थोड़ी सी मैं सो गई थी, मैं बाणी भी राज्य के सुबह शाम बाणी भी पढ़ती थी, राज्य को नहीं मैंने छोड़ा। मैंने वहां से जब मैं आश्रम पहली बार गई, मैं बीतक साहब भी लेकर आई, मुझे आंटी ने कहा था वहां से रास ग्रंथ सबसे पहले लेकर आना, वो तुम पढ़ना, उसमें तुम्हें बहुत पहचान होगी। मैंने रास मैंने बहुत पढ़ी, मुझे बहुत अच्छी लगती थी। फिर मैं बीतक साहब पढ़ती गई, बीतक साहब पढ़ती गई। उसके बाद मैं काफी और लेकर, मुझे सरदार जी कहते तू सारे ग्रंथ ले ले, तुझे पहचान होती जाएगी, तू तुझे पता भी चलता जाएगा। मुझे सरदार जी आप ला ला कर देते रहे, कहते तू पढ़, तू मुझे भी बताया कर। मैंने कहा अच्छा। अब कोई भी गुरबाणी अब इसमें टीवी में आती है ना, मुझे आवाज लगाते हैं जल्दी आ जा, जल्दी आ जा, देख सुहागनी का ना शब्द आ रहे हैं, सुन सुन जल्दी आ, सुन सुहागनियों के शब्द आ रहे हैं। मैंने कहा अच्छा, मुझे आप बताते हैं। पर गुरु गोबिंद, एक बारी गुरु गोबिंद सिंह जी की आपको बात बताती हूँ। गुरु गोबिंद सिंह जी सिखों को कहने लगे, सिखों अब मैं दुनिया छोड़कर जाने वाला हूँ, अब मेरे से जो आपने पूछना है पूछ लो। तो सिखों ने कहा गुरु गोबिंद सिंह जी को कि आप चले जाओगे तो हम किसको माथा टेकेंगे, तो किससे बातें करेंगे, हमने जो कुछ पूछना है। उन्होंने कहा ये गुरबाणी जो तैयार हो चुकी है दसों गुरुओं की बाणी है, सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ, तुम इनको मानना, इनको खोलना, उनको खोलोगे आपको सब कुछ मिलेगा। ये हमारा शरीर है, जैसे हम अपनी आज अपने वाणी को कहते हैं ना, वांग वांग में क्लेवर स्वरूप है, वो भी कहते हैं ये इसमें हमारा शरीर है, और जो ये चौपाइयां ये हमारा अंग है। आप जो कुछ पूछोगे आपको इसमें से मिलेगा। तो सिखों ने कहा ठीक है। तो उसमें जो हम आज भी लिखते हैं ना भाई पेज, पेज नहीं लिखते, उसमें लिखते हैं अंग नंबर इतना, पे, पेज नंबर नहीं लिखते, अंग नंबर इतना, अंग नंबर इतना, क्योंकि उनको आज भी Sikh भाई जो है ना दसों गुरुओं का शरीर मानते हैं गुरबाणी को, और उसमें जो चौपाइयां उनको अंग मानते हैं, उनको पेज नंबर ना लिख के अंग नंबर लिखते हैं। मुझे यह भी बात बड़ी अच्छी लगी कि देखो हमारे राज्य की वाणी हमें बहुत अच्छी लगती है, आज हमें भी अंग लिखने चाहिए कि राज्य के अंग हैं। मुझे गुरबाणी में से बहुत कुछ मिला। फिर मैं जब छोटी होती थी तो मैं एक ना भाई जी अरदास करते थे उस टाइम, उसमें अरदास में ये बोलते थे, उठ गई सबा मलेश की कर पूरा का सार, डंका बाजे फतेह का ने निष्कलंक अवतार। मैं मम्मी को ना बोलती थी, मम्मी जी भाई जी ना अब ये छठी पता नहीं मैं सातवीं में पढ़ती थी, भाई जी नहीं अब ये वाक अब अरदास में बोलते क्यों नहीं है, ये भाई जी से पूछना। मम्मी जी ने भाई से पूछा तो भाई जी कहते हैं हमें पीछे ना गोल्डन टेम्पल से उन्होंने मना कर दिया है कि ये लाइन बीच में नहीं बोलनी। मैंने कहा क्यों?
और आज वो वाली लाइन मुझे इतनी रटी हुई थी कि आज भी मेरी ये लाइन काम आती है कि देखो मेरे वाकई उठ गई सब अमलेश की, कर पूरा का सार, डंका बाजे फतेह का, ने निष्कलंक अवतार, ने निष्कलंक अवतार दुनिया में आ चुके हैं। मैं आज वाकई मुझे बहुत ही आज होता है कि मैंने पहले क्यों नहीं पाया, मैंने इतना टाइम क्यों खराब कर दिया। और जब से मैं जूम में बैठने लगी हूँ दीदी, मेरे जूम परिवार में ये तो मेरा अपना परिवार बन गया। रीदा लीला के बाद तो बस बता नहीं सकती कितनी अच्छी अच्छी बातें उसमें आती हैं और सब अंदर उतरती रहती हैं, उतरती जाती हैं। अब तो बहुत ही अच्छा लगने लगा है। अब उसमें गुरबाणी में बहुत कुछ आता है, बहुत ही आता है। इसमें मैं आपको एक और बात बताती हूँ, उसमें आता है आम चले।
जी प्रणाम जी, प्रणाम जी रानी दीदी, सुंदर साथ जी, इसको बहुत भारी भारी करके सुनिएगा, ये बोलना आसान नहीं होता है। जो बातें रानी दीदी आज बोल रही है ना, वो बोलने के लिए बहुत बल चाहिए होता है, बहुत कुछ सहना पड़ता है ये बोलने के लिए भी, और आगे भी पता नहीं उनको कितना सहना पड़ेगा कि उन्होंने ये बोला है। पर हमारे लिए वो बोल रही हैं कि उनको बाहर से आके, इस पंथ से आके उनको क्या-क्या मिला, और श्री गुरबाणी में कितना कुछ हमारी श्री मुखवाणी सा ही लिखा हुआ है। सारे प्रमाण हमारे धनी जी ने उसमें दे रखे हैं। आप ये सारे प्रमाण लिखकर भेजिएगा रानी दीदी, हम इसकी एक पीडीएफ बनाएंगे और अति सुंदर बनाएंगे। और एक दिन का कार्यक्रम मुझे लगता है धनी ने कुछ प्लान कर रखा है। हम लोग सोच रहे थे कि अब उसको बंद कर दिया जाएगा। एक दिन का चार से पांच का कार्यक्रम आप चलाएंगे रानी दीदी, और ये सारे अर्थ जो श्री गुरबाणी में लिखे गए हैं हम सब सुंदर साथ को समझाएंगे। पता नहीं कौन सी रूह आज भी इंतजार कर रही हो Sikh पंथ में कि उनको भी, क्योंकि Shri Prannath जी की वाणी में कोई हिंदू, Sikh, ईसाई या मुसलमान नहीं होता, सारी पार ब्रह्म की अंगनाएं होती हैं। किस प्रकार ये वाणी सबको एक करती है, आप उसका साक्षात उदाहरण है हमारे पास। और ये बल जो धनी ने आपको दिया कि मैं सबके सामने आकर ये बोलूंगी, ये सच्चाई मैं सबको बताऊंगी, ऐसा बल धनी हम सबको दें। आगे अपने अनुभव शेयर कीजिए रानी दीदी, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये बोलना आसान नहीं है सुंदर साथ जी, इस बात को समझिएगा। प्रणाम जी रानी दीदी, बोलिए।
आन अठत्तरे जान सुतान में होर भी उठसी मर्दा चेला, सच की बाणी नानक आखे सच सुनासी सच दी बेला। इसमें कहते हैं कि आन अठत्तरे, आन अठत्तरे जब हमारे धनी श्री देवचंद्र जी को 1678 में श्याम जी के मंदिर में उनको दर्शन हुए थे, वही सन लिखा हुआ है आन अठत्तरे जान सतान में और भी उठसी मर्द चेला। इसके बाद भी एक और भी मर्द लिखा हुआ है, दो मर्दों की यहाँ बातें लिखी, बात लिखी हुई है। और भी उठसी मर्द चेला नानक आखे सच सुनासी। नानक जी कहते हैं कि वो सच की बात बताएंगे, सच सुनासी सच की बेला। वो बिल्कुल सच की बात बताएंगे, जो दूसरे वाले आएंगे वो बिल्कुल सच की बात बताएंगे। नानक कहे सेलड़ियों सो खरा प्यारा, हम का केरियां दासियां साचा खसम हमारा। उन्होंने कहा, गुरु नानक देव जी कहते हैं कि ऐसे हेलड़ियों हमारा ख-, हमारा जो प्यारा है वो खड़ा हुआ है, हमारे इंतजार में खड़ा हुआ है। हम कोई दासियां नहीं है, हम साकेरियां दासियां, हम उसकी दासियां नहीं है। वो साचा खसम हमारा, वो साचा खसम है हमारा, वो हमारा आज भी इंतजार कर रहा है। हम साकेरियां दासियां, वो साचा, साचा खसम हमारा। एक क्वेश्चन मैंने मम्मी से भी किया था, मम्मी गुरबाणी में तो माता पिता की भी बात आती है, तू मेरा माता तू मेरा पिता, तो फिर, फिर हम उसको माता पिता भी कैसे कह सकते हैं, जहाँ खसम बन जाता है वहां माता पिता तो नहीं चलता। तो मम्मा ने बताया माता पिता की बात जो है ना, जब तक लड़की कुंवारी है वो माता पिता कहेगी, वो शादी के बाद चली जाती है वो खसम बना लेती है। माता पिता की बात सिर्फ मायके तक है, सो ससुराल में जाने के बाद खसम की वाणी आती है, खसम की बात जाती है, माता पिता की बात नहीं जाती। जब तू कुंवारी, अब खत्म हो गया हमारा कुंवारापन, हमने शादी कर ली तो अपने ससुराल चले गए, तो वहां जाके हमारी शादी होने के बाद तो हम सुहागन बन गए ना, फिर हम माता पिता थोड़ी कहेंगे, हम तो उनको अब क्या कहेंगे कि वो हमारा पति है, हम, हम उनकी सुहागन नार है। बस मुझे मम्मी ने बहुत कुछ समझाया, मुझे बहुत अच्छा लगता था। अब तो आंटी के आंटी मुझे आज भी फोन पे बातें करते हैं तो यही हमारी Rajji की बातें होती हैं कि हमें, हम, आंटी भी इतनी खुश हैं कि रानी कि तूने अपनी चाहे मम्मी से पाया, चाहे मेरे दोनों ही गुरु हैं, विमलेश जी भी और मेरी मम्मा भी, मेरी मम्मा भी हैं, मेरे गुरु भी हैं, चाहे वो आज दुनिया में नहीं है लेकिन उन्होंने मुझे सच्चाई का रास्ता पकड़ा कर गए हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि अब वहां पर यह भी शब्द आता है, पारजात गोपी ले आया वृंदावन में रमन किया। जब रास के टाइम में वहां नवा वृंदावन बना था, नवे पशु पंछी, वो सारी बात इसमें लिखी हुई है। पारजात गोपी ले आया वृंदावन में रमन किया, नीले वस्त्र पहन तुर्क पठानी अमल किया।
उन्होंने मतलब वेश धारण जो किया वो सारा इसमें बताया हुआ है कि पारजात गोपी ले आया था वहां से, पूरा प्रभ आराध्या पूरा जाका नाओ, नानक पूरा पाया पूरे के गुण गाओ। कहते पूरा उपदे-, पूरे गुरु का सुन उपदेश पार ब्रह्म निकट कर पे। कहते पूरा पूरा गुरु अपनाओ जो पूरे की बात करेगा। फिर नानक कहते हैं कि पूरा गुरु का सुन उपदेश, पूरा उपदेश सुनने के बाद पार ब्रह्म निकट कर पेख, अपने पार ब्रह्म को अपने निकट तो पाएगी, पार ब्रह्म निकट मिल जाएंगे तुम्हें। गुरबानी बहुत कुछ बताती है हमें, बहुत कुछ गुरबानी ने बताया।
जी सुंदर साथ जी, सबसे पहला प्रणाम तो जाता है इनकी मम्मी जी को, जिन्होंने कैसे खड़ी रही, वो कितना विरोध होने के बावजूद भी खड़ी रही और स्वयं रुकना पड़ा भी, अपनी बेटी को नहीं रोका उन्होंने।
और आ-
अगर रुकना पड़ा भी हो किसी सर्कमस्टांसेस की वजह से, वो भी कोई कटुता नहीं, मिठास ही मिठास भेजनी है। वो भी धनी जी का कोई हुक्म होगा जो उनको रुकना पड़ा, पर अपनी बेटी तक ये खबर भी नहीं पहुंचने दी ताकि वो धनी की ओर अग्रसर होने से रुक ना जाए। दूसरा प्रणाम आपके पति, उनको भैया को जरूर मैं करना चाहूंगी। सुंदर साथ जी, आसान नहीं होता ऐसे खड़े होना। शत शत नमन हम सब सुंदर साथ की ओर से, जो उनको रतनपुरी भी लेकर गए, जो उनको सरसावा भी लेकर जाते हैं, उनको कहीं जाने से नहीं रो-, रोकते, बल्कि स्वयं किताबें ला ला कर, हमारे टीके ला ला कर उनके हाथ में पकड़ाते हैं कि ले गुणवंत इसको पढ़ ले। ये करना आसान नहीं होता, कहना बहुत आसान है सुंदर साथ जी। कोई भी गुरबाणी में ऐसा शब्द आ रहा होता है या हमारी वाणी चल रही होती है तो कहते हैं कि ले इसको सुन, जो बातें तू किया करती है वो बात इसमें चल रही है। मेरे पिया की वाणी गुरबाणी में इतने प्रमाण दिए गए हैं सुंदर साथ जी, अंग अंग हरक जाना चाहिए कि हमारी कितनी बातें श्री गुरबाणी में भी लिखी गई हैं। अति सुंदर, पर कोई विरला होता है सुंदर साथ जी। हम हिंदू धर्म में रहते हुए भी उस चाल पे नहीं चल पा रहे, उस रहनी पे नहीं चल पा रहे। और ये देखिए Sikh धर्म से आई हुई हमारी बहन वो उस चाल पे चल पा रही हैं, कैसे ठोस होके खड़ी हुई हैं। कोई कुछ भी करे मुझे अपने ईमान से अब डिगा नहीं सकता। जिस राह पे मैं चल गई हूँ, जिस राह पे चल के खसम को जान लिया, पहचान लिया, ध्यान कर लिया, ध्या लिया उसको, फिर उसको मुझे पा लेना है। अति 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 सुंदर, कोई विरले होते हैं सुंदर साथ जी जो इन राहों पर चल सकते हैं, जाके धनिये पकड़े हाथ, केवल वो सुंदर साथ ऐसा कर सकता है। आपके चरणों में कितने नमन करूं, मैं नहीं जानती थी कि झरोखे में दिखाई देती हुई हमारी रानी दीदी के अंदर इतना बल पिया जी ने भरा हुआ है। एक एक बैठा सुंदर साथ मेरा समेट के बैठा है यहाँ पे, पता नहीं कितनी मिठास, कितना बल, कितने संघर्षों की कहानी अपने अंदर समेट के सुंदर साथ बैठा है। हर सुंदर साथ को नमन जो संघर्ष करके पिया जी की उस राह पर चल पड़ते हैं। रानी दीदी, यू आर अ पिलर, आपने ऐसे ही हम सब के लिए खड़े रहना है और हम सब की प्रेरणा का स्रोत बने रहना है। शत शत नमन आपको। आप और बताइए रानी दीदी अपने जीवन की घटनाएं। प्रणाम जी।
बस दीदी उसके बाद तो मैं अब जाती हूँ आंटी से, वहां पर कीर्तन होता है, मुझे बहुत खुशी होती है कि मुझे वहां सुनने को मिलता है, कीर्तन में बैठती हूँ। और अब तो वैसे तो मेरे यहाँ भी कोई नहीं जानता, वहां मायके में भी अब कोई इतना कोई जानता नहीं है। आंटी के घर कीर्तन होता है, मैं ही जाती जाती थी पहले, या मम्मी जाते थे, भाई भाभी वगैरह कोई भी नहीं इस बारे में अभी समझता, बताते हैं लेकिन समझते नहीं। बस रोज गुरबाणी में भी आता है, जीव जंत सब खसम के कौन कीमत पावे।
पूरी पीड़ा
वहां जीव जंत सब खसम के जो है उनकी कोई कीमत ही नहीं लगा सकता। वहां इतने जीव जान की कोई कीमत ही नहीं पा सकता कि जीव जंत सब खसम के कौन कीमत पावे, उनकी कोई कीमत ही नहीं लगा सकता।
जी। सुंदर साथ जी उनके अंदर की पीड़ा को समझ पा रहे हैं ना कि मुझे पता लग गया मैं किसी को पहुंचा नहीं पा रही हूँ, वो ये पीड़ा हमारे अंदर भी होनी चाहिए। और रानी दीदी आप जूम से कैसे जुड़े?
जूम से दीदी मैं ना उम, शुरू में मुझे पता नहीं था जूम के बारे में, तो मैंने ना सुनती थी बीच में यूट्यूब के जरिए ना, मुझे बहुत अच्छा लगता था। मैंने कहा ये सारे कहाँ से सुनते हैं, बैठते भी हैं। तो मैंने, मेरी बेटी आई हुई थी अपने ससुराल से, मैंने उसे कहा, मैंने कहा ये ना म, देखो बड़ी इसमें बहुत अच्छी अच्छी हैं, मैं सुनती हूँ, मुझे बहुत अच्छे भजन भी लगते हैं, ये कहाँ से आते हैं, तो तू मुझे बता। तो उसने कहा मम्मी ऐसे जूम खोल, आपको मैं खोल के देती हूँ आप ना। तब मीनू दीदी के अमृतसर वाले थे, उनके जूम में सबसे पहले मैं राज ग्रुप में बैठी थी, वर्षा दीदी के उनके राज ग्रुप में। तो वहां मैं सुनती थी, मुझे बहुत अच्छा लगने लगा, ये तो बहुत अच्छे ब- बताते हैं Rajji के बारे में। तो मैं उनके टाइम में बैठती थी। उसके बाद मुझे मीनू दीदी का अमृतसर जो है उनके आता था जूम में ज्ञानपीठ, उनके मैं सुनती थी। उसके बाद दीदी मैंने जब उनके में आपके बारे में सुना, जब त्रिधा लीला सबसे पहले मैं बैठ गई त्रिधा लीला, मुझे पता लगा त्रिधा लीला शुरू होने वाली है। बस दीदी जब से आपके साथ के हमारे ये जूम परिवार के साथ मैं बैठी, म- मुझे बहुत ही पता चलता गया। मुझे बेटी ने खोल के दिया, कहती मम्मी जूम में देखो आती हैं ये सब बातें, आप सुना करो। मैंने कहा हाँ ये तो बहुत अच्छी बात है। बस उसके बाद मैं जूम पे बैठने लगी। पहले मुझे नहीं पता था जूम के बारे में। लीला लीला मैंने शुरू से पहले दिन से ही आपके मुख, अपने आपके अंदर बैठे Rajji से मैंने सुनी है। मुझे बहुत अच्छी लगती है जूम बैठने।
मुझे एक बात इनकी बहुत अच्छी लगी सुंदर साथ जी, जो आज तक शायद हमने फील की है कि नहीं की। कहते हैं मैं सोचती थी सब राजन स्वामी जी के चरणों को हाथ लगाते हैं, ऐसा क्या मिल जाता है वहां से। मैं कहाँ सोचते हैं सुंदर साथ जी, हम तो बिना सोचे समझे ही सबका सब कुछ करके आ जाते हैं, हम सोचते भी नहीं है कई बार। चरणों को हाथ लगाने से पहले भी जो सोचता हो कि क्या मिल जाता है वो पा सकता है सुंदर साथ जी। कोई भी एक्ट अपने जीवन में छोटा सा भी आप कुछ करने जा रहे हैं, उसके पहले यदि सोचते हो कि मुझे क्या मिलने वाला है, तो समझिए वो मिलने वाला होता है। और चरणों को हाथ लगाते ही, वो हाथ भी नहीं लगाने देते हैं, दूर से ही हाथ लगाते ही कहते हैं अंदर ही अंदर क्या मेरे खुलना शुरू हो गया।
जी।
ये सतगुरु के चरणों का प्रताप होता है सुंदर साथ जी। तो आज से जब भी जो भी आपके सतगुरु हो, वो भाव लेके उनके चरण छूइएगा कि आज मुझे ये चरण छूने से क्या मिलने वाला है। अति सुंदर ये बात आपकी लगी। और आप रोज हमारे पास होते हैं रानी दीदी, मैं उस सौभाग्य को पहले समझ नहीं पा रही थी, पर आज मुझे पता लगा कि हम सुंदर साथ का कितना बड़ा सौभाग्य है कि ये रानी दीदी चुपचाप हमारे साथ रोज जुड़ी होती हैं और अंदर कितना खजाना, कितना बल और कितने संघर्षों की कहानी वो अपने साथ लेके हमारे जुड़ी होती हैं। अति अति सुंदर। आपकी माता जी को तो प्रणाम है ही, पर आपकी बिटिया को भी खूब खूब प्रणाम। आपके परिवार को जो साथ देता है खड़े होने में, ऐसे सब परिवारों को प्रणाम जो साथ देते हैं खड़े होने में, उनकी सेवा कम नहीं है। यदि भैया साथ में बैठे हैं आज आपका साथ देने के लिए, तो हमारा डायरेक्ट प्रणाम उन, उन तक जरूर पहुंचे। अपने परिवार को जरूर हम सबकी शुभकामनाएं और प्रणाम पहुंचाइएगा। और जमुना नगर के सुंदर साथ बहुत खुश हो रहे हैं, उनके साथ साथ हम सुंदर साथ आज बहुत खुश हो रहे हैं। ये जो जमुना आपके अंदर बहती हुई पिया ने आज हमें दिखाई है ना, अति सुंदर, अति सुंदर, अति सुंदर। आपके चरणों में प्रणाम जी,
प्रणाम जी,
प्रणाम जी। आप ही जयकारा लगाइए रानी दीदी।
प्रणाम जी। बोल Shri Prannath प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय। सर्व सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रेम प्रणाम जी।
प्रणाम
प्रणाम जी, प्रणाम जी।